हेलो नमस्कार जी, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूं कि आप सभी बढ़िया होंगे और स्वस्थ होंगे। तो जी आज की इस video में हम बात करने वाले हैं मोहनजोदड़ो के बारे में कि मोहनजोदड़ो में कौन-कौन सी वस्तुएं खुदाई करने के दौरान मिली थी, कब इसका खुदाई हुआ था और किस स्थान पे अभी मोहनजोदड़ो है। तो इन सभी के बारे में डिटेल से बात करने वाले हैं, तो video को लास्ट तक जरूर देखिएगा। चलिए video को स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। तो देखिए मोहनजोदड़ो का जो खुदाई हुआ था ना, वो सबसे पहले 1922 में हुआ था। यहाँ पर टाइपिंग मिस्टेक है, 1921 नहीं होगा, 1922 होगा। तो मोहनजोदड़ो का सबसे पहले खुदाई हुई थी 1922 ईस्वी में। इसका खुदाई किसने किया था? तो राखालदास बनर्जी ने किया था। मोहनजोदड़ो का खुदाई किसने किया था? तो राखालदास बनर्जी ने किया था। ये मोहनजोदड़ो जो है अभी पाकिस्तान के लरकाना जिले में स्थित है। यह सिंधी नदी के किनारे पर है। ये सिंधु नदी के किनारे पर यानी कि सिंधु नदी के तट पर जो है मोहनजोदड़ो अवस्थित है। और कहाँ पे है अभी? तो पाकिस्तान के लरकाना जिले में है। अब देखिए सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे बड़ा जो शहर है ना वो मोहनजोदड़ो है। सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे बड़ा शहर कौन सा है? तो मोहनजोदड़ो है। यहाँ मृतकों का एक बहुत बड़ा टीला मिला था, इसलिए इसे मृतकों का टीला भी कहते हैं। यानी कि मोहनजोदड़ो में जो है ना मृतकों का बहुत बड़ा भंडार यानी कि टीला मिला था। सभी लोगों को ऐसा लग रहा था ना कि युद्ध के समय सभी लोग एक दूसरे को मारकर और एक दूसरे के ऊपर रख दिया गया है, और वो जो है बहुत वर्षों के बाद उनका कंकाल बचा तो वहाँ पे कंकालों का ढेर मिला था, इसलिए इसे मृतकों का टीला के नाम से भी जाना जाता है। किसे? मोहनजोदड़ो को। यहाँ निम्नलिखित वस्तुएं मिली थी, यानी कि मोहनजोदड़ो पर जितनी भी वस्तुएं मिली थी वो आपको अभी बता रहे हैं। तो देखिए सबसे पहले मिला था पुरोहित आवास। मोहनजोदड़ो में क्या मिला था? पुरोहित आवास मिला था। उसके बाद घर में कुआं, घर के अंदर कुआं जो होता है, अभी के ज़माने में तो घर के अंदर आपको नल मिल जाएगा, कल मिल जाएगा, लेकिन सिंधु घाटी सभ्यता में के घर के अंदर कुआं मिलता था। विशाल स्नान स्नानागार, सिंधु घाटी सभ्यता का विशाल स्नानागार, यानी कि पूरे आप सिंधु घाटी सभ्यता का विशाल स्नानागार कहाँ पे है? तो मोहनजोदड़ो में आपका राइट आंसर हो जाएगा। ऑब्जेक्टिव में भी पूछता है, तो यहाँ पर विशाल स्नानागार भी मिला था, आनागार भी मिला था, यानी कि जितने भी लोग थे उनको खाने पीने के लिए एक घर बनाया गया था और उसमें जो है पूरे अनाज को रख दिया जाता था, जिसे आनागार भी कहा जाता है। सूती वस्त्र भी मोहनजोदड़ो से ही मिला है। सूती वस्त्र जो है वो भी मोहन से ही, मोहनजोदड़ो से ही मिला है। और सबसे चौड़ी सड़क, यानी कि मोहनजोदड़ो में सबसे सिंधु घाटी सभ्यता की सबसे चौड़ी सड़क जो थी वो मोहनजोदड़ो में ही थी। उसके बाद सभागार भी यहाँ पर मिलता था, सभी लोग बैठ के बैठक करते थे जिस रूम में, उसको सभागार बोलते हैं। तो सिंधु घाटी सभ्यता में सभागार भी मिला था। उसके बाद पशुपति शिव की जो मूर्ति होती है, यानी कि शिव शंभु भोलेनाथ की जो मूर्ति है वो भी आपको मोहनजोदड़ो में मिला था, पशुपति शिव के नाम से जो मूर्ति है। उसके बाद आपकी कांसे की नर्तकी, यानी कि जो तांबे की जो नर्तकी थी ना, वो भी कहाँ पे मिली है? मोहनजोदड़ो में मिली है। तांबे का ढेर भी आपको मोहनजोदड़ो में मिला है। तो इस video में आपने देखा कि मोहनजोदड़ो कहाँ पर है, इसकी खुदाई किसने की थी और इसकी खुदाई कब हुई थी और यहाँ पर कौन कौन सी वस्तुएं मिली थी। तो एक शॉर्ट में आपको हम समझाते हैं। तो देखिए मोहनजोदड़ो का खुदाई हुआ था 1922 ईस्वी में, 1921 यहाँ पर है तो टाइपिंग मिस्टेक है, लेकिन 1922 ईस्वी में मोहनजोदड़ो की खुदाई की गई थी राखल दास बनर्जी के द्वारा। ये अभी पाकिस्तान के लड़काना जिले में स्थित है। कौन सा? मोहनजोदड़ो आपका। और ये सिंधु नदी के तट पर है मोहनजोदड़ो। मोहनजोदड़ो जो है ना सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे बड़ा शहर है और इसे मृतकों का टीला के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि यहाँ पे मृतकों का जो है ना बहुत बड़ा टीला मिला था, इसलिए इसे मृतकों का टीला भी कहते हैं। यहाँ पे जो है वो पुरोहित आवास मिला था, घर में कुएं मिले थे और विशाल स्नानागार, अनागार, सूती वस्त्र, सबसे चौड़ी सड़कें, सभागार, पशुपति शिव, कांसे की नर्तकी और तांबे का ढेर भी यहाँ पे मिला था। तो I hope कि ये video आपको समझ में आया है और समझ में आया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, video को लाइक कीजिए। चलिए मिलता है नेक्स्ट video में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।